गुड आफ्टरनून बच्चों। तो बच्चों, आज क्लास फोर के बच्चे बुक पेज नंबर एटीन पे पढ़ेंगे। तो आओ बच्चों, पढ़ते हैं। सबसे पहले सवाल है, सही लफ्ज़ चुनकर खाली जगहों को पुर कीजिए। तो देखो ये खालिया लिखा हुआ है, डैश काट। इसमें दो वर्ड दिए हुए हैं, लफ्ज़ दिए हुए हैं। पहला वर्ड है दाल अलिफ लाम दाल, दूसरा है बेल बाल लाम बाल। तो बच्चों कौन सा आएगा इसमें? हाँ दूसरे वाला आएगा, यस। तो यहाँ लिखेंगे बे अल्फ वा लाम बाल, बाल काट। तो जहाँ लिखेंगे डैश साफ कर, ब्रैकेट में दो ऑप्शन दिए हुए हैं, यानी नून अल्फ नाक इफ नाक, या नून अल्फ नाम मीम नाम। तो क्या साफ करेंगे? नाम साफ करेंगे, नाक? हाँ नाक साफ करेंगे। नून अलिफ ना कीफ नाक, नाक साफ कर, ये पूरा हो गया। अब है नेक्स्ट, सब्जी में डैश डाल। दो लफ्ज़ दिए हुए हैं, अलमद्दा गाफ आग, ये नून मीम कीफ नमक। तो इसमें कौन सा आएगा? हाँ नमक आएगा। तो सब्जी में नमक डालते हैं, आग नहीं डालते हैं। तो नून मीम कीफ नमक, सब्जी में नमक डाल। अब तीसरा है, फोर्थ है डैश से लिख। किससे लिख? ये दो ऑप्शन दिए हुए हैं, हल से लिखना है कि कलम से लिखना है। कलम होता है पेंसिल या पेन, तो यहाँ आएगा बच्चा हाँ कलम, कलम से लिख कि दो नुक्तिया काफ लाम मीम कलम। कभी भी कलम का स्पेलिंग कीफ से नहीं लिखना है, वो गलत होता है, क्योंकि ये काफ लेटर जो उर्दू का होता है, ये अरबी का लेटर है, और जो जो कलम वर्ड है ये भी अरबी का है, इसलिए काफ से लिखना है, दो नुक्तिया काफ से कलम, कीफ से नहीं। अब नीचे आइए, ज़ैल में दिए गए हम आवाज़ लफ्ज़ को मिलाइए, यानी सेम साउंड वर्ड। तो मैंने आपको ये हिंट दिया हुआ था कि लास्ट वाला जो लेटर होता है वो सेम साउंड पैदा करते हैं। तो देखो पहले जैसे काम, काम में है दाम, तो दाम में मीम है, इधर भी मीम है, तो ये सेम साउंड है, इसको मिलाया हुआ पहले ही। ये है दूसरा कान, कान का करेंगे मान, कान मान। इधर ये भी है चलन, नून है, लेकिन ये इसका बस सेम साउंड नहीं है, ये कान मान सेम साउंड है। फिर उसके बाद है ये, इसको मिलाएंगे ऐसे ऐसे। फिर है मिलन, मिलन से क्या करेंगे चलन, क्योंकि मैं इसमें लून आया, नून आया है, इसमें नून आया, तो चलन, मिलन का आएगा चलन ऐसे। फिर आया नमक, फिर आएगा चमक। ये देखिए नून और चमक जैसे सारे हो गए हैं। तो आपका लिए होमवर्क क्या है, आज आपने हरूफ तहजी लिखना है। हरूफ तहजी क्या करना है, जेर से लिखना है, अल्फ से लेकर बड़िए तक, ये आपका होमवर्क रहेगा। ओके बच्चों।